हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ छोटे छोटे टिप्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और मेहनत दोनों की बचत होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। दोस्तों, सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और घर में हम भर भर के मटर ले आते हैं, मगर हमारे पास इतना समय नहीं रहता है कि हम सभी मटर को एक साथ छिलकर रख सकें और मटर रखे रखे गलने लगता है और सूखने लगता है, जिससे हमारा मटर ख़राब हो जाता है और इसका स्वाद भी ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए आप पहले मटर को एक बास्केट में निकाल लीजिए और इसके अंदर जो भी पत्तियाँ, घास फूस और ख़राब मटर हों उन्हें आप छांट कर निकाल लीजिए, क्योंकि जब हम इन्हें स्टोर करेंगे तो ये पत्तियाँ और जो ख़राब मटर होंगे उससे मटर ख़राब हो सकते हैं। इसलिए इसमें से सभी घास फूस और ख़राब मटर को निकाल कर आपको बाहर कर लेना है। उसके बाद आपको लेना है मस्टर्ड ऑयल। अगर आपके पास मस्टर्ड ऑयल नहीं है तब आप दूसरा तेल ले सकते हैं, वरना इसके लिए आप मस्टर्ड ऑयल का ही इस्तेमाल करें। मटर पर हमें मस्टर्ड ऑयल को डाल देना है और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है, जिससे मटर पर देखिए इस तरह से हमें मटर में तेल की अच्छी तरह से कोटिंग कर लेनी है। अब आप मटर को थैले में रख दीजिए। आपका मटर 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और जब भी आपको इस्तेमाल करना हो तो आप इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए मटर में अच्छी तरह से कोटिंग हो गई है। अब आप इसे पॉलीथीन में रख दीजिए और जब आपको ज़रूरत हो तो थोड़ा सा निकाल के आप इस्तेमाल कर लीजिए और फिर आप उसी तरह से इसे बांधकर फ्रिज में रख दीजिए। आप देखेंगे आपकी मटर बिल्कुल हरी की हरी बनी हुई है। ये ना तो सूखती है, ना ही गलती है और ना ही सड़ती है। अब आप इसे बांधकर रख दीजिए। आपका मटर 15 से 20 दिनों तक बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। I hope आपको ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी यूज़फुल टिप। दोस्तों, सर्दियां शुरू हो गई हैं और जब हम उलन कपड़े धोते हैं तो धूप अच्छी ना निकलने की वजह से कपड़े अच्छी तरह से सूखते नहीं हैं। इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह ही जाता है, जिसकी वजह से कपड़े में बदबू आने लगती है, जिससे फिर हमें उस कपड़े को पहनने का मन नहीं करता क्योंकि उस कपड़े से बदबू आती है। तो हम इसके लिए एक छोटा सा उपाय कर लेंगे। जब भी हम उलन कपड़े को धुलकर सुखा लें, उसके बाद हमें उलन कपड़े को पहले खोल लेना है। उसके बाद इस पे हमें पेपर को डाल देना है। देखिए इस तरह से हमें पेपर को डाल देना है। उसके बाद हमें कपड़ों को फोल्ड करना है। इससे जो कपड़े में मॉइस्चर रह गया होगा वो मॉइस्चर पेपर सोख लेगा और इसमें से बिल्कुल भी बदबू नहीं आएगी। पेपर होने की वजह से कपड़े में जो भी मॉइस्चर रह जाएगा वो पेपर सोख लेगा और ये कपड़ा भी अच्छी तरह से सूख जाएगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। अब आप इस सर्दियों में इसी तरह से बच्चों के, बड़ों के उलन कपड़े रखेंगे तो इसमें ना तो मॉइस्चर रहेगा ना ही बदबू आएगी। I hope इस सर्दी में आप इस टिप को ज़रूर अपनाएंगे। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूजफुल टिप की तरफ। दोस्तों, जब हम चाय कॉफ़ी पीते हैं तो कहीं ना कहीं कप में दाग रह जाता है और जब हम दोबारा पीने जाते हैं तो इसमें से एक अजीब सी स्मेल आती है, जिससे उस कप में फिर हम चाय पीना पसंद नहीं करते हैं। तो उसके लिए आप एक छोटा सा उपाय करिए। आप ले लीजिए कोलगेट का पेस्ट और इसे आप एक बाउल में थोड़ा सा डाल दीजिए। देखिए थोड़ा सा मैंने कोलगेट का पेस्ट ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम चम्मच से अच्छी तरह से मिला लेंगे। जब ये अच्छी तरह से मिल जाए तब हमें कुछ कागज़ के टुकड़े ले लेने हैं और इसे इस पानी में इस तरह से हमें भिगो लेना है और सभी कपों में हमें एक एक करके इन टुकड़ों को डाल देना है। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। अब जो ये कोलगेट वाला पानी बचा है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके कप में डाल देंगे और इस कप को हम पलट देंगे। इसे हमें किसी प्लेट या ट्रे पर पलट देना है और इसे हमें रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। जब हम सुबह उठेंगे तो इन कप को हम सीधा कर लेंगे और इन पेपर को निकाल कर हम फेंक देंगे। आप देखेंगे जो कप में से बैड स्मेल आ रही थी वो सारी स्मेल निकल गई है और जो गंदगी थी वो गंदगी भी साफ हो गई है। दोस्तों, इस हैंडल पे भी गंदगी लगी होती है जिसे हम कितना भी साफ करें अच्छी तरह से साफ नहीं हो पाता है, तो उसे भी हम कोलगेट से साफ करेंगे। उसके लिए हम ब्रश ले लेंगे और ब्रश में हम कोलगेट को लगा देंगे और सभी हैंडल पर हम इसे रगड़ देंगे। आप देखेंगे कि कोलगेट से कितनी अच्छी तरह से ये हैंडल साफ हो गया है। मैं सभी तरह के कप पर इसे प्रयोग करके आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी अच्छी तरह से काम करता है। कोलगेट क्लिनिक का बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये हैंडल साफ हो गया है। और अगर कप में कहीं गंदगी है, जैसे नीचे गंदगी है या ऊपर, वहाँ पे भी आप इस कोलगेट से सफाई करेंगी तो आप देखेंगी कि वो जगह बिल्कुल साफ हो गई है और चमकने लगी है। मैं अब आपको इसे धुलकर दिखाती हूँ। देखिए हैंडल कितनी अच्छी तरह से साफ हो गया है और ये कितना साइन करने लगा है। अब आपके कप में जब भी स्मेल आ रही हो तो आप इस तरीके से उसकी सफाई कर दीजिए तो उसमें से स्मेल निकल जाएगी। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। दोस्तों, जब हम मटर छिलते हैं तो उसका छिलका या तो हम जानवरों को दे देते हैं या फिर हम इसे कूड़े में फेंक देते हैं। मगर आज मैं इसका दूसरा ही प्रयोग करके बताती हूँ कि इसका हम दूसरी जगह भी कहाँ प्रयोग कर सकते हैं। तो उसके लिए आप ले लीजिए एक बाउल में पानी और उस पानी में आप इन छिलकों को डाल दीजिए। अब इन मटर के छिलकों को पानी में पूरी रात भीगे रहने दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि पानी का रंग बिल्कुल हरा हो गया है। मगर मुझे वीडियो बनाना था, इसलिए मैंने इसे एक से दो घंटा ही भिगो कर रखा था आपको दिखाने के लिए। मगर जब आप इसका इस्तेमाल करें तो आप इसे पूरी रात इसी तरह से भिगो कर रख दीजिए। अब इसका इस्तेमाल कहाँ करना है? इस पानी का इस्तेमाल हमें पेड़ की ग्रोथ के लिए करना है और इन छिलकों का भी, इन छिलकों को हम अपने पेड़ पौधों में डाल देंगे, जिससे इनकी ग्रोथ अच्छी होगी। जब ये छिलके सड़ने लगेंगे तो ये खाद बन जाएंगे और आपके पेड़ पौधों की ग्रोथ भी अच्छी होगी। और जो ये पानी है वो हम अपने पेड़ पौधों में डाल देंगे। दोस्तों, आप इसे गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं कि सब्जियों के खाद से पेड़ पौधे कितनी अच्छी तरह से ग्रोथ करते हैं और उसमें फल फूल भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं दूसरी यूजफुल टिप की तरफ। दोस्तों, हम रोज़ रोज़ घर में झाड़ू लगाते हैं और जो घर में बाल गिरे हुए होते हैं वो झाड़ू में फंस जाते हैं, जो अच्छी तरह से निकल नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से झाड़ू भी बंध जाता है, वो खुला हुआ नहीं रहता है। देखिए इसमें कितने बाल फंस गए हैं। अब मैं इसे निकालने का बहुत ही आसान तरीका आपको बताती हूँ। देखिए झाड़ू किस तरह से बंध गया है। इसके लिए आप ले लीजिए टूटा हुआ क्लचर और उस क्लचर से आप झाड़ू को साफ कर दीजिए। आप देखेंगे इसमें से एक एक बाल जो झाड़ू में फंसा हुआ है वो निकल आएगा और जो भी गंदगी इसमें फंसी हुई है वो बेहद ही आसानी से निकल जाती है। देखिए इसमें से सारी गंदगी निकल रही है। देखिए इसमें कितना बाल फंसा हुआ था और भी इसमें काफ़ी गंदगी फंसी हुई थी जो इस क्लचर से बेहद ही आसानी से निकल जा रही है और झाड़ू भी खुल जा रहा है। देखिए इस तरह से हम इसे साफ़ कर सकते हैं। अगर आपके पास क्लचर नहीं है तो आप इसे मोटी वाली कंघी से भी साफ़ कर सकते हैं, जिसका इस्तेमाल आप बालों के लिए नहीं कर रहे हो। देखिए इस क्लचर से कितनी अच्छी तरह से आपका झाड़ू साफ़ हो गया है और इसमें से देखिए कितनी ढेर सारे गंदगी निकली हुई है।
आप इसे कंघी से साफ़ कर सकते हैं। अगर कंघी भी ना हो आपके पास तो आप इसे सिफ्टी पिन से भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से हमें बड़ी वाली सिफ्टी पिन ले लेनी है और उसे हमें जैसे मैंने क्लचर को किया है उसी तरह से हमें सिफ्टी पिन से इसे साफ़ कर लेना है। ये पिन उसी तरह से वर्क करता है जैसे क्लचर करता है। तो आपके पास जो भी सामान हो उससे आप इस झाड़ू को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। पहले हमारा झाड़ू कितना बंधा हुआ था, देखिए ये झाड़ू बिल्कुल खुला खुला सा हो गया है और इसमें से सारी गंदगी निकल गई है और ये बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब आपके पास जो भी सामान हो उसे आप झाड़ू को बेहद ही आसान तरीके से साफ़ कर सकते हैं। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। Thanks for watching.